हलो नमस्कार स्वागत आप सभी का नेक्स्ट नाइन नियूस में मैं हूँ सुगन और आज हम आप सभी के लिए खास प्रोग्राम लेकर आए हैं जिसका नाम है बॉलिवर्ड गॉस्टिप अब आप सभी को हमारे इस प्रोग्राम के नाम से ही अंदाजा लगी गया होगा कि आज हम आप सभी को बॉलिवर्ड से दूरी तमाम मज़दार गॉसिप खबरों से रूबरू करवाने वाले हैं यह वो सितारे हैं जो इस वक्त काफी ज़ादा चर्चा में बने हुए हैं कोई न कोई कारणामा करकर इन सारे अक्टर और आप्रीश की जो खबर होती हैं वो गोसिप में कनवर्ट हो जाती हैं और आज हम आप सभी को उन्हीं बॉलिवर्ड आक्रिस उसके बारे में बताने वाले हैं उन्हीं बॉलिवुड सितारों के बारे में बताने वाले हैं जो काफी जादा चर्चा में बने हुए हैं आईए डाउते हैं नजर आज के हमारी स्खास रिपोर्ट पर बॉलिवुड में आक्टर हुँ या फिर आक्टरस हर किसी का एयरपोर्ट लुक हमेशा ही चर्चा में बना रहता हैं तो वही हाल ही में बॉलिवुड की दबंग सल्मान खान की करीबी बॉलिवुड आक्टरस और श्रीलंकन कुईन जाकलीन फर्नांडेस को भी एयरपोर्ट पर स्पोर्ट किया गया जहां पर वो पिंक पजामा और ग्रे जैकेट में बड़ा की खुबसूरत नसर आई थी आपको बता दे कि जैकलीन फर्नांडेस अक्सर ही अपनी भैतरीन अंदास को लेकर जानी जाती हैं अपने सिजलिंग अफतार को लेकर जानी जाती हैं ऐसे मे सल्मान खान जो हैं अब अपनी चहीती केट्रीना को भूल कर जैकलीन का यह अंदास देख कर यकिनन दिवाने तो जरूर हो जाएंगे आपको बता दे कि सल्मान और जैकलीन की जोडी बड़े परदे पर हमेशा हिट रहती है तो वही सल्मान खान इन दिनों के ट्रीना कैफ कि साथ वन भारत की शूटिंग में काफी जादा पिसी हैं लेकिन जैकलीन फर्नार्डिस का ये एरपोर्ट लुक देखकर सलमान खान भी के ट्रीना को भूल कर जैकलीन के दिवाने जरूर हो सकते हैं क्योंकि जैकलीन की ये तस्वीर इतनी जादा वारिल हो रही है और जैकली देखा गया अपनी ममी उज्वला पदकोन के साथ जहाँ पर सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि भाई डिपिका अपने सुसुराल वालों का साथ छोड़के अब अपनी ममी के साथ मस्ती कर रहे हैं दरसल आपको बता देए कि बीते दौरान रनवीर सिंग को भी अपनी ममी के साथ देखा गया था जहाँ पर काफी खबरे सामने आ रही थी कि शायद रनवीर ने रिपिका का साथ छोड़ दिया और ऐसे में जहाँ पर रनवीर अपने पेरेंस के साथ क्वालिटी टाइम को स्पेंड कर रहे हैं तो कहीं न कहीं ऐसा लग रहा है कि भाई डिपिका न अंदास में यत्ती खेचा रहे हैं बॉलिवत की सिंगर कहलाए जाने वाली नेहा खकड जो बीते दौरान बॉइफ्रेंड हिमांशु संग प्रेकप के बाद सुर्कियों में च्छाई हुई हैं देखा जा रहा है कि प्रेकप तो हो चुका है मगर दिल से वो प्यार आज भ अब देखा गया जो आप देखा गया जो आप देख सकते हैं यहां पर कि शिल्पा नेहा के आसूओं को पोच रही है मानो कही न कही देखा जारा है कि नेहा कुछ भी क्यों न कह दे हिमांशु को लेकर मगर प्यार तो आज भी वो पे पनहा करती है बॉलिवट की देसिकर यानिकी प्रियांका चोपड़ा जो अकसर ही खबरों का खारण बनी रहती हैं हाल ही में प्रियांका को देर राज स्पॉट किया गया फतिनिक के साथ धिन देट पर जहा पर आप प्रियांका और निक की इस खोपसूरत तस्वीर को देख सकते हैं और ये कहना भी गलत नहीं होगा कि ये चोड़ी बॉलिवट से लेकर हॉलिवट तक अपने चल्वों को बिखे रही है शादी के बाद से ही प्रियांका ने काफी जादा सुर्ख्यों में चाह रहे हैं शादी के बाद से ही देखा जा रहा है कि इन दोनों का प्यार और भी जादा ओपन हूचुका है आपको बता दए कि प्रियांका चोप्रा इन दिनों जो है अपनी फिल्मों को لेकर भी काफी बिजी है प्रांका चोपरा की फ्रेगनेंसी की खब्रें भी काफी जादा वाईरल हो रही थी और ऐसे में कही न कहीद्रेस के कारण लाकों की ड्रेस होने के बावजूद भी प्र्यांका चोपरा को फ्रेगनेंट पता दिया गया हलाकि हो सरफ एक अफ़वा थी मugर यहाँ पर आप इस वॉक करती हुई नसर आती हैं रांप वॉक करते हुए हसीना बेहद ही खुपसूरत नसर आती हैं लेकिन कभी-कभी आक्रुस के साथ एक ऐसा हाथसा हो जाता है जो काफी जादा शर्मसार होता है जिहां कभी भी किसी भी आक्रुस के साथ रांप पर अचानक से कभी उपस मु लेकिन जैसे ही वो चल रही थी याने की वॉक कर रही थी वैसे ही उनके पैर लड़ खड़ा गए और वो बुरी तरह गिरते गिरते बची हैं सोशल मेडिया परीज़ा की कुछ तस्वीर और वीडियोज भी वायल हो रही हैं बॉलिवुट में अपनी एक मुस्कान से सबको अपना दिवाना बनाने वाली एक्ट्रस सोनाली बेंपर जो पिछले काफी वक्स से कैंसर जैसी गंभीर बिमारी से जोच रही थी वो पिछले काफी वक्स से नियू यॉप में अपने कैंसर का इलाज करवा रही थी तो वहीं अब वो कैंसर जैसी गंभीर बिमारी से निकल चुकी हैं और अपने देश वापस सलोट कर आ चुकी हैं वो अब मुंबई में हैं अपने परिवार वालों के साथ काफी जादा इंजोई कर रही हैं तो वहीं इसी दरा सुनाली बेंदरे की एक तस्वीर सामने आए हैं और कैंसर के बाद उनकी हालत में काफी जादा सुधार आया है दरसल सुनाली बेंदरे इस तस्वीर में मुस् तस्वीर शेयर करके लिए है फिल्म डर्टी पिच्चर में बॉलवड आख्रस विद्या बालन ने अपने हुसन के जल्वे भी खेरे थे इस फिल्म में विद्या बालन को दर्शिकों ने काफी जादा पसंद भी किया था सिल्क बनकर विद्या बालन ने बॉक्स ओफिस पर ध नसराई और उनका ये लुक्त वाकी दिवाना बना देनी वाला था ये तस्वीर आपको बता दे कि विद्या बालन एक अवार्ड नाइट के लिए तयार भी थी और इसी दरान विद्या बालन की तस्वीर सोशल मीडिया पर वारिल हुई है जिससे दर्शिकों ने काफी जा पूर खान और देसी गर्ल प्रियांका चोपडा एक वक्त पर एक दूसरे से काफी जादा लड़ चुकी है यानि कि इन दोनों की कैट फाइट की खबरे खुब आसमान चु रही थी लेकिन अब ऐसे बीच में खबर आई थी कि दोनों के रिष्टे सुधर चुकी हैं लेकि अब एक बार फिर से करीना और प्रियांका शोपडा में करन जोहर के सामने काफी पुरी फिड़त हो गई है जो यहां दरसल हाल ही ने करीना और प्रियांका करन जोहर के चैट शो काफी विद करन में पहुंची थी जहां दोनों ने अपनी परसनल लाइफ के बारे में कई ब प्यांका से पूछती हैं कि तुम्हें नहीं पता वरुन्धवर किसे डेट कर रहे हैं तो पीसे इस बात पर कहती हैं कि नहीं मुझे नहीं पता तभी करीना फटाक से कहती हैं सुनो हॉलिवड जाकर अपनी जड़ों को मत भूलो और इसके बाद दोनों आक्ट्रिसेज खूबस्त जोड़ी अनुष्क और वराट जो अकसर ही खबरों में चाये रहते हैं शादी के बाद से ही अनुष्क और विराट के बीच की ये खास ट्विनिंग को देखा जा रहा है हाली में अनुष्क और विराट को sfot किया गया एयरपोर्ट पेच यहाँ पर दोनों بेह तस्वीरें हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर कार के अंदर रोमांटिक हो रहे हैं दोनों और मीडिया को देखकर खेल खिलाते हुए भी दिखाई दिये आपको बता दे कि यह कहना गलत नहीं होगा कि शादी के बाद से ही अनुष्का जो है अपनी प्रेगनेंसी को लेकर भी सुर्खिया बटोर रही थी ऐसे में कहा बीते दोरान जो रहा था कि शायद अनुष्का शर्मा प्रेगनेंट है मगर आप यह साब में यह तस्वीरों को देख रहे हैं जहां पर यह साफ तौर पर लग रहा है कि अभी फैंस को थोड़ा इंतसार हौर करना होगा वेल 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 दोस्तों तो देखा आपने कि किस तरह से यह सारे आक्टर्स इन दिनों काफी जादा चर्चा में बने हुए हैं यह सारे आक्टर्स काफी जादा चर्चा में तो बने ही हुए हैं और साथ ही साथ इन्होंने सोशल मीडिया पर संसनी भी मचा दी लेकिन दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही हमें दे दी जो इजाज़ाद पर आपने राश्न हुए बॉल वूर से लुड़ी एसी मज़दार और चटपिटी खबरों से रूबर होने के लिए सब्स्ट्राइब करना बिलकुल ना भूले हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन न्यूस को